Shalom shalom शमल शलोम। प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम में पवित्र आत्मा के द्वारा आज हम उन चीज़ों को जो हम सबकी इच्छाएँ रहती हैं कि वो हमें मिले, वो हम जानेंगे और वो सबके लिए है। सबके लिए मतलब सबके लिए, चाहे वो विश्वासी हो अविश्वासी हो, सबके लिए, क्योंकि सारी मनुष्य जाति के लिए है। तो ये सबसे खूबसूरत चीज़ जो आज हम सब के लिए प्रकट करना चाहते हैं पवित्र आत्मा, क्योंकि परमेश्वर ने जब बहुतायत की आशीष और अनुग्रह ठहराया तो हम क्यों वंचित हों? वंचित होना और वंचित करना, यानी खुद भी वंचित हो जाना और सामने वाले को भी वंचित करना। तो सोचिए कितना खूबसूरत विषय है जो सबकी लालसाओं से भरा हुआ है, सबकी ये लालसा रहती है, सबके मुंह से आप सुनते होंगे। तो इसको शुरू करने के पहले मैं उस बात को जो पवित्र शास्त्र की सबसे मुख्य बात है, वचन, है ना, और उसकी सबसे प्रमुख बात है प्रेम। तो मैं सिर्फ और सिर्फ प्रेम से शुरू कर रहा हूँ। पिछले समय में पवित्र शास्त्र की वो सब बात, यही आज्ञा, नियम और कड़वी मीठी बहुत सी बातें हमने जानी समझी, कमजोरियों की, निर्बलता की, लाचारी की, अनाज्ञाकारिता की, पर नहीं, आज वो विषय नहीं है, क्योंकि प्रेम से जो जुड़ा हुआ हिस्सा है, जो प्रेम को भी प्रमाणित करता है और मनुष्य जाति के जीवन में वो जो कुछ नहीं कर सकता, कहीं से नहीं हो सकता, वो प्रेम के अंतर्गत आने वाली। और इसी को अगर हम अच्छे से जान लें, समझ लें, तो उसके लिए एक ही शब्द है जो निश्चित प्रेम ही शुरुआत है, पर खुशियां, खुशियों के खुशियों के लेन देन, सबकी खुशियों के लिए, और सब पा सकते हैं, सब दे सकते हैं, हर पल हर दिन। तो ये हमारे, हमें मिला, ये हमें मिला है जिन्होंने विश्वास किया प्रभु यीशु पर, क्रूस की मृत्यु पर, परमेश्वर का प्रेम का प्रतीक क्रूस की मृत्यु और पुनरुत्थान। प्रेम, खुशियां देना सब में है, पर कितनी कंजूसी है। देखिए, एक विश्वासी भी खुशियां देता है, एक अविश्वासी भी अपने बाल बच्चे रिश्तेदारों को खुशियां देता है, पर अंतर क्या खुशियां देता है जैसे मैंने बोल दिया तो वाकई में देता है, या देने में कैसी ढील ढाल है, कैसी कमजोरियां हैं, तो वो कमजोरियां मसीही जीवन में नहीं है, अन्य जातियों में है। तो पुनरुत्थान के द्वारा प्रकट हुआ उस क्रूस पर प्रेम और सारे संसार के लिए खुशियां। पहला तोहफा खुशियां, सबसे बड़ा तोहफा खुशियां। हर कोई इच्छा रखता है कि उसे खुशी मिले, खुशी देने वाला मिले, हर कोई लेना चाहता है। तो ये खुशियां देना इतना प्रेम का वो हिस्सा है जो खुशियों को, या खुशियां वो कर्म हैं जो प्रेम को प्रकट कर देती। और वास्तव में अगर वो निस्वार्थ है तो वो निर्दोष और निष्कलंक भी रहेगा, क्योंकि परमेश्वर प्रेम है। इसे हिब्रू में आहाव बोलते हैं प्रेम को। वैसे परमेश्वर का प्रेम, परमेश्वर के बेटे का हमारे लिए आज्ञाकारिता, प्रेम आज्ञाकारी होता है, ये निश्चित है। और इसीलिए वो सब बातों की, लेटर्स की, अक्षरों की समझ मिलती है जो जुड़ के एक नाम को दिखा देता है। भाई छोटे-छोटे लेटर जब अक्षर जोड़ते हैं तो एक शब्द बनता है और वो नाम हो जाता है, और नाम का महत्व हमने जाना है। पर खुशियाँ वो हिस्सा है जो दुष्टता के अंधेरे को निश्चित हराती है। ये दुख तकलीफें, खुशी वो एहसास है या टॉनिक बोलिए जो दुखों को कम कर देता है, परेशानियों को कम कर देता है। आशा या भरोसा, परमेश्वर पे भरोसा और वो आशा निश्चित हमारी मजबूत करता है। अगर देखेंगे तो सभी के जीवनों में छोटी-छोटी कहानियां हैं खुशियों के लिए। वो छोटी-छोटी कितनी महत्वपूर्ण है। जब हम अपने सामने वाले के लिए, अपने प्रियजनों के लिए, अपने परिवार के लिए प्रकट करते हैं, खुशियों का योगदान प्रकट करते हैं, जितनी हमारी सामर्थ्य होती है, जब हम ये करते हैं तो ये बढ़ते जाती है। आपको ताज्जुब होगा, दो तो दिया जाएगा, यहाँ पर वो है, ये उसका जो टॉप सीक्रेट है, ये धन दौलत लोगों को तरफ लुभाने वाली आशीषें, ये उससे हटकर ये सुपरनैचुरल कि खुशियों को बढ़ाने का कारण अपनी घटी में दे देना। इज़राइल की घटी हमारे लिए इतना आशीष का कारण हुई, तो जब वो भरपूरी और आशीषित होंगे तो हमारे लिए क्या कुछ ना होगा। मैं सिर्फ आज खुशियों के लिए, आप सबकी, पूरे मसीही लोगों के लिए, गैर मसीहियों के लिए, सारे जगत के लिए ये जो पैगाम है, निश्चित खुशी देने की कोशिश एक हत्यारा बाप भी अपने बेटे को करता है। मतलब गिरी से गिरी अवस्था और गिरी मानसिकता और बहुत से पाप के दलदल में फंसे हुए भी ये कोशिश करते हैं कि खुशी दें। क्यों है ये? ये मनुष्य का ओरिजिनल है, चाहे वो कितना घिनौना स्वार्थ के कारण, लालसा के कारण दुष्ट ने किया है, पर ये खुशियाँ एक्चुअल में दे कैसे पाते हैं जब तक ये समझ नहीं कि खुशियों का निरंतर और निरंतर बढ़ना खुशी देने के कारण होता है। तो जब हमारे द्वारा लोग खुशियों से आशीषित होंगे तो डेफिनेटली हमारे जीवन में दुखों जैसी और वो, हम्म, कराने जैसी स्थिति से छुटकारा पाएंगे। वो एक हाथ दे और एक हाथ ले वाला, हम्म, आप अच्छे से जानते होंगे। तो ये पवित्र आत्मा द्वारा हमारे जीवन में जो पवित्र आत्मा का वादा और हमें मिला, शुरू जो जो सत्यता को प्रमाणित बताई जा रही थी, मनुष्यों के स्वभाव से जुड़ी गतिविधि, घटनाएं, अच्छी बुरी सब की सब जो हर एक मनुष्य को जानना है, वह सब कुछ पवित्र शास्त्र में के वचन में जो परमेश्वर का जीवित जीवन का वचन अर्थात प्रेम का और उसका कर्म का परिणाम खुशियां हैं, ये मैंने नोट कर लिया था। ये पवित्र आत्मा के द्वारा शुरू होता है। इससे बार-बार जानना, मैंने अंडरलाइन किया है इसको जानना, पर परिणाम उसका कर्म का परिणाम खुशियां हैं, प्रेम का प्रगटीकरण खुशियां देना है। और इसमें वो हिस्सा है कि ये जो तकलीफें, असफलताएं, रुकावटें, आप हर दिन अपने परिवार में एक दूसरे की मदद करने की जगह चिढ़ना शुरू करते हैं, नहीं तू कर ले, तू कर ले, ये सारा चु-, कुछ चलता रहता है। एक ऐसा कि नहीं तू छोटा है तेरे को करना चाहिए, नहीं तू कर। ये हिस्सा जब खत्म होगा अपने परिवार में, प्रार्थनाओं में रहते हैं हम, प्रभु यीशु में हैं, अ, और एक दूसरे की इस तरह से मदद करेंगे, और तो ये देखेंगे कि वहाँ जो नहीं हो पा रहा है और, अम, चिंताएं, कुड़कुड़ाहट, असफलताएं, बीमारियां, तो आप इनको अलग होते हुए देखेंगे। जब ये खुद प्रॉमिस कर लेंगे अपने एक दूसरे से और उनकी छोटी-छोटी खुशियां जो किसी के द्वारा मदद से मिलती हैं उसके लिए ईमानदार रहेंगे और उस खुशी को महसूस करेंगे कि ये मेरे लिए हुआ है, तो आप देखेंगे कि ये खुशियों का जो, अ, सबसे मुख्य है संसार में परमेश्वर ने जो रखा कि सारा जगत इस खुशियों के प्रकाश से इतना अनहोना, अ, अ, बहुत ही स्पेशल एक्सपीरियंसेस हैं इसमें, इसके एहसास बहुत खूबसूरत हैं। यहाँ आपको तमाम कोमलता और सुगंध और ईमानदारी और सच्चाई मिलती है खुशियों में। जब हम प्रेरित होते हैं खुशियाँ देने के लिए, और साफ-साफ है वचन की समझ ही, वचन के साथ ही, अर्थात प्रभु यीशु के साथ, पिता के साथ और पवित्र आत्मा के साथ ही एक मनुष्य इसको ईमानदारी से कर सकता है और बहुत आसानी से इसमें आपका कुछ भी नहीं घिसता, क्योंकि साफ-साफ कहा गया है पवित्र शास्त्र में कि संपूर्ण पवित्र शास्त्र पवित्र आत्मा की प्रेरणा से रचा गया है और ये पवित्र आत्मा के द्वारा ही शुरू है। निश्चित हम पवित्र आत्मा के युग में हैं। एक युग पिता का था इजरायलियों के साथ, दूसरा समय प्रभु यीशु का था इस संसार में। इस संसार की बात कर रहा हूं, स्वर्ग में तो पिता पुत्र दोनों हैं। हाँ, इस त्रिएक परमेश्वर को समझना कि तीन में एक हैं, आज पवित्र आत्मा है तो अकेले नहीं है, पिता पुत्र और पवित्र आत्मा साथ में है, एक हैं, पर सबके काम अलग-अलग समय के लिए रखे गए। और आज जो निश्चित परमेश्वर ने योजना करी, समय की वैल्यूज को हमने थोड़ा-थोड़ा समझा कि पवित्र शास्त्र में जो समय निश्चित कर दिया गया वो अकाट्य है, उसको कोई नहीं बदल सकता। परमेश्वर ने जो रीति ठहरा दी, जो योजना जिसको आप व्यवस्था बोलते हैं, विधि ठहरा दी और उस पर सील लगा दी, वो कोई उसको बदल नहीं सकता। आज जब हम इस सबसे खूबसूरत खुशियों के विषय पर, तो जैसे जैसे ये दायरा बढ़ेगा आपके द्वारा आत्मिक उन्नति तो निश्चित है और उसके साथ आसपास का भी दायरा बढ़ेगा और अंधकार को, दुखों को, परेशानियों को आप ओंठों से बोलेंगे जब खुशी देने वाले बनेंगे। मेरी आत्मा में इस समय क्या हो रहा होगा आप कल्पना कर सकते हैं। पूरा एक भार है कि मेरे मन, प्राण, आत्मा की बुद्धि की सारी शक्ति इस बात को पूरी ईमानदारी और आज्ञाकारिता से प्रभु के भय में रहते हुए आपके लिए घोषणा कर रही है कि जो मेरे जीवन में इस संसार में पिता पुत्र की मदद का, जो मदद है जिसके कारण मैं स्थिर हूं, उसके अतिरिक्त मेरा कौन है? और वही बात मैं बता रहा हूं, लोगों के बहुत होते हैं रिश्तेदार और सब होते हैं जो मदद पहुंचाते हैं। मुझे जो मदद मिलती है पिता पुत्र पवित्र आत्मा की, किसी मनुष्य की नहीं मिलती। तो किस इसका मतलब मैं कोई विरोध कर रहा हूं? नहीं, वो जो मैंने पाया है और जब ऐसे भयानक संसार के समय में जो सच है मैं रह रहा हूं और सारी परिपूर्णता के साथ रह रहा हूं, वैसा आप भी पाओ। और उसका पहला और पहला अगर आप नियम मानते हैं तो वो खुशी है। खुशियां आप करके आप बिल्कुल करते होंगे, उसे बढ़ा लीजिए। अगर दुष्ट को डैमेज करना है, आशा मत रखिए कि कौन मेरे को खुश करेगा। हाँ, मैं खुश करूंगा। अपेक्षा, खुशियों की अपेक्षा करना और खुशी को नहीं पाने के कारण कटुता, बैर पैदा होती है और दुष्ट का यह हथियार बन जाता है। और यही हमारे लिए सबसे बड़ा हथियार है कि अगर दुष्ट को हराना है तो प्रे, प्रेम की या खुशी की अपेक्षा करने की जगह अपना हंड्रेड परसेंट उससे अपेक्षा मत करें। और आप देखेंगे स्वर्ग से परमेश्वर उसका वादा जो सच है वो आपके लिए खोल देगा, वो द्वार खुल जाएगा। ये द्वार का मैंने बताया है पिछले, इनको बहुत गंभीरता से समझिए। ये सुसमाचार सिर्फ प्रचार नहीं है, वो समझ है जो आप हर दिन ले सकते हैं स्वर्गीय आशीष के रूप में, और जिससे आप वंचित हो रहे हैं। और भटक रहा है इंसान हर दिन अपनी दिनचर्या के बाद सिर्फ कुछ समय के लिए वो जब लोगों से मिलता है तो जाहिर जरूर करता है, पर विषय दुख हो जाता है, अपने अपने दुखों को बताना हो जाता है। सॉल्यूशन खुशियां हैं, पर उसके साथ प्रेम। जब तक उस प्रेम को हम नहीं जानेंगे, हमने जाना क्रूस को, क्रूस ही प्रकट करता है, वो मृत्यु प्रकट करती है और जीवन के लिए। ये पिछले तमाम पवित्र आत्मा के जो आ रहे हैं उनकी प्रेरणा से समय शुरू से आ रहे हैं, पर इस समय जैसे जैसे कठिन समय आ रहा है हमें तैयार कर रहे हैं पवित्र आत्मा। और ये तैयारी आत्मिक युद्ध की, जहां पता ही नहीं चलेगा कि आपको किसी को बांधना खोलना नहीं, ये खुशियां बांटना अपने आप में हराना है, अपने आप में, क्योंकि वहां दुष्टता की हर उस बात को परमेश्वर रौंदेगा, रगड़ेगा, पवित्र आत्मा दूर करेगा और खुशियों के लिए रास्ते खोल देगा। हर आत्मा को खुशी मिले, हर मनुष्य को खुशी मिले, जिसको हम गैर समझते समझते हैं विचारों के कारण, कट्टरता के कारण, धार्मिक अंधता के कारण, धर्मांध बन जाने के कारण और उसी को सच मान लेने के कारण। इसीलिए मुझे पिछले समय में सत्य की पहचान का और विश्वास की जो मजबूत करता है उसका हिस्सा मैंने कुछ बताया कि सत्य की हर बिंदु पर पहचान है पवित्र शास्त्र में। किसी भी दृष्टिकोण से कैसा भी चेक करें, शैतान कितना ज़्यादा धूर्त और चालाक है, वो कैसे कैसे चेक करता होगा आप कल्पना करते हैं। पर आपका चरित्र, आचरण और स्वभाव, ये पहला स्वभाव है परमेश्वर का प्रेम, पहला स्वभाव जिस पे बोला है मैंने, और आज उस प्रेम में निहित खुशियों के बारे में बोल रहा हूं। और प्रेमी में निहित है उसकी करुणा जो तमाम आश्चर्य कर्मों को करती है। प्रेम के संबंध में बाइबल में बहुत सारे रेफरेंसेस हैं, पर खुशियां हर दिन, मुस्कुराता खिलखिलाता हुआ चेहरा कितना अद्भुत और सुंदर होता है। उसकी आंखों में जब खुशियां आ जाती, तमाम निराशा और वो सब खत्म होती। पर इन सब चीज़ों को ख़त्म वचन में आज्ञाकारी, यीशु के नाम में मांगना, सच्चाई से मांगे हैं तो करना, ये जब हम दूसरों के लिए खुशियाँ मानने वाले हो जाएँगे ना, तो खुशियाँ बांटने वाले हो जाएँगे। और जब ये होगा, ये अंदाज नहीं बता रहा, यीशु के नाम में बता रहा हूँ, तो आप वहाँ से सब कुछ, जब प-, स्वर्ग से आपको खुशियाँ मिलेगी तो खुशियों के साथ कितने तोहफे मिलेंगे। सबसे बड़ा तोहफा है वो, और संतुष्टि उसके साथ आपको मिल जाएगी प्रत्येक प्रत्येक परिवार में। और जब ये उदाहरण देखेंगे अन्य जातियाँ, तो निश्चित आज जो मैं बहुत सारी चीज़ें सुनता हूँ, मैं आज उस दिशा में बोलना नहीं चाहता कि क्यों दूर हो जाते हैं कई लोग, तो व्यवहार, चाल, चरित्र, स्वभाव के कारण वो देखते हैं कि ये तो हमारे ही जैसे काम करते हैं। अ, और ऐसे लोग, अ, जो परमेश्वर के, प्रभु यीशु के करीब आना चाहते हैं, पवित्र आत्मा के, वो दूर हो जाते हैं। पर जितनों ने प्रभु यीशु को ग्रहण किया है, जो संतान बन चुकी है, उसका नैतिक दायित्व बनता है। और नैतिक दावे, दायित्व की समझ नहीं रहने के कारण, पहला ठीक है खूब प्रार्थना करिए, बहुत अच्छा है आप जो कर रहे हैं करिए, पर उसके साथ ये ज़रूरी है कि हर दिन आपके द्वारा किसी न किसी को, अम, खुशियाँ बांटी जाएं, उसके लिए मदद की जाए, छोटी से छोटी, अपनी कमियों में से। ये है परमेश्वर की इच्छा पूरी करना। परमेश्वर की इच्छा पूरी करना जो लाजमी है, ज़रूरी है, बोल कर नहीं कि मैं तेरी इच्छा पूरी करूं। जब तक वो इस इच्छा को नहीं समझेंगे तो खुशियां पाओगे, वो रखी हुई हैं कि मैं ये कैसे कर पाऊंगा, मैं कल्पना नहीं बता रहा, प्रभु के द्वारा सब कुछ होगा, क्योंकि वही सब है, उसके द्वारा सब है हमारे जीवन में और तमाम संसार में। तो आप इसको, अम, बिल्कुल, इसमें बहुत चीज़ें जुड़ी हैं, पिछले जुड़ती जा रही हैं, हमने जाना है बसंत ऋतु का जाना ना। लूका एक में हम, अ, उस हिस्से को भी, उम, जानेंगे कि वो समय कौन सा था और कैसे पैदा हुए, वो समय क्या था, उसकी पहचान कैसे हुई। तो बाइबल में हर, हर स्तर पर यह चीज़ रख दी गई है कि किसी की भी कोई भी संकित व्यक्ति जो बिल्कुल शंकाओं से भरा हुआ है, वो छुटकारा मिले। आज ये सब बातों से अलग आत्मा जो मुझे प्रेरित कर रहा है, प्रेरणा दे रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ खुशियों के लिए है कि ऐसे कठिन समय में आएँगे और आदत बन जाएगी तो वो काल्पनिक खुशी नहीं होगी, और ये खुशियाँ ही विश्वास को और मजबूत, विश्वास को मजबूत करती हैं। आप जब खुशियाँ बांटेंगे और आपको मिलेगा उससे कई गुना, तो तीस गुना साठ गुना वाला मत रखिए, अपना हंड्रेड परसेंट खुशियाँ देने का काम करिए। यह आपके लिए आज का वो शानदार खुशियों का तोहफा है, आपके पूरे परिवार के लिए, और सिर्फ मसीही परिवार के लिए नहीं, सारे देश के लिए, सारी मनुष्य जाति के लिए। खुशियां वो पैगाम है परमेश्वर का। मैं सांसारिक खुशी की बात नहीं कर रहा, जो वचन के अनुसार और निश्चित, अम, बाप ने कह दिया है कि मजदूर को उसकी मजदूरी मिलेगी, चाहे वो आखिरी में गया हो तो भी मिलेगी उतनी ही जो पहले थे। <clears throat> वो भेदभाव पक्षपात नहीं करता, उसने निश्चित कर रखा है, तो वो तो आपको मिलना ही है। हाँ, थोड़ा सा हट जाइए उस बात से जो पूरी नहीं हो रही है, चिंतित हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, नाना प्रकार की चीज़ों से प्रताड़ित हो रहे हैं, वो तो हो रहे हैं। इस अलग हटकर जो दुष्ट ने वो कठोरता ला दी है अविश्वास की, शंका की, खुशियाँ उसका निदान है, क्योंकि इसमें प्रेम निश्चित, अम, की प-, पूर्णता है। खुशियों में प्रेम निहित है और वो सच्चा आपको अपनी पहचान होगी, सच की और सुंदर पहचान होगी। आप जो अनुभूतियाँ लेते हैं तो सचमुच में समझ पाएंगे कि प्रेम की सुगंध, जो प्रेम की महक है, उसकी कोमलता का एहसास होगा, उसकी पवित्रता का एहसास होगा, उसकी शुद्धता। ये वैसा कर्म है बहुत अद्भुत जो यीशु ने पूरा करा इस सच्चाई के साथ। और जिसके अंदर ये सच्चाई आ गई वो तो स्वर्गीय जीवन में प्रवेश ही पा लिया। तो फिर शरीर का लेना देना और ये सारी चीज़ें, ये चीज़ें हटा देंगी यीशु के नाम में। तो आप ग्रहण करिए, इसे पहन लीजिए। जब खुशियों को पहनेंगे और वो तोहफा रखा है तो बाइबल में खुशियों के लिए बहुत से रेफरेंस हैं, बस देने वाले बन जाएं और ये परमेश्वर की महिमा का कारण होगा सारे जगत में लोगों के लिए कि मसीही, और वो जानना चाहेंगे कि आप ऐसे खुश कैसे रहते हैं, इतनी कमी में आप कैसे देते हैं और इतनी कमी में आप कैसे सब कुछ चल जाता है। तो आशीष को दिखाएगा, प्रकट करेगा परमेश्वर हम मसीही जीवन में। जैसे आशीषों को प्रकट किया, उसकी सच्चाई इज़राइल यहूदियों को कितने आशीषित ठहरा दी, हर कोई की जबान। तो आज अब हमारा समय है ये, तो ये मसीही जीवन में जो तमाम आशीषें दे के गया है, शांति, Shalom, और उसमें खुशियां बांट कर ये सब चीज़ पा लीजिए यीशु के नाम। तो हमने जान लिया कि खुशियां बांटना से सर्वोत्तम कुछ नहीं है। ये एक ऐसा पुल है दो लोगों के बीच में, दो समाजों के बीच में, दो देशों के बीच में, हर विभाजित हिस्से को ये जोड़ देता है। अगर ये नेक नियति से हो, नियत से हो, क्योंकि खुशियाँ एक ऐसा जाल भी है जिसमें लोग दुरुपयोग करते हैं, नियत गंदी रहती है। ये ऐसी कमज़ोर नस भी है मनुष्य की, सबसे कमज़ोर नस, जिसका लाभ हर क्षेत्र में उठाया भी जाता है, जिससे हमको अपना मतलब निकालना होता है। अलग-अलग तरीके से एक लाभ पहुंचाने वाली कोशिश जिसके पीछे छिपा हुआ वो दुष्टता होती है, कुछ छीनना होता है, चालाकी, धूर्तता और कपट होती। आप इलेक्शन में ही देख लीजिए, थोड़ी सी रिश्वत कैसा बिल्कुल खुलेआम है, लोग लेने देन करते हैं और खुश हो जाते हैं थोड़े से। तो ये हिस्सा क्यों है? क्योंकि शिक्षा जो है लोगों के धर्मों की शिक्षा, अपने बनाए धर्मों की जो शिक्षाएं हैं, जिसमें छोटा बड़ा ऊंच नीच हमारे इंडिया में देखा जाता है ज़्यादा, और भी गोरे काले बहुत सारे भेद हैं। और जब एक इंसान बड़े बनने की कोशिश करता है या एक ऐसा सामने रखता है जो लुभावना हो, जैसे विश्वगुरु, इंडिया के तरफ से हमेशा ये पास किया जाता है हर समय कि हम विश्वगुरु होंगे। क्या है इसके पीछे? ये वही हिस्सा है जो निमरोद बड़ा बनना चाहता था, शैतानियत। और वचन कहता है जो बड़ा बनना चाहेगा वो गिरा दिया जाएगा। आज 80 करोड़ जनता जिस देश की भूखे मरती है और कई करोड़ लोग, 20-22 करोड़ लोग भूखे सोते हैं, वो लोग अगर ऐसी बात कहते हैं तो संदेह नहीं होता। प्रभु यीशु जो सेवा करने आए, हम जो क्रिश्चियन क्राइस्ट को मानने वाले, इनकी दृष्टि में ईसाई धर्म को मानने वाले, अगर हम मान भी लें कि वैसे हम ये जानते हैं कि हम परमेश्वर के धर्म, जो धर्म है, जो जात है, हम उसको मान रहे हैं। हम मनुष्य की जात को, मनुष्य के धर्म को नहीं मान रहे हैं, उसके रीति रिवाज को नहीं मान रहे, क्योंकि उसके रीति रिवाज हर जगह पर इतने लचर कमजोर हैं, वो दया भी करना नहीं आता। आप स्वास्थ्य विभाग में देखिए, इसके पहले का अगर इतिहास देखेंगे तो सब क्रिश्चियंस हुआ करती थी नर्सिंग में, और उनकी सेवाएं कितनी दया से भरी हुई होती। आज तमाम स्वास्थ्य विभागों में देखिए क्या वो चीज़ पाई जाती है, इसलिए कि उन हिस्सों को जो गैर विश्वासी गैर मसीही लोग हैं वहाँ से आई, उनके अंदर ये डाला नहीं गया। उनके अंदर तो ऐसा था कि बुजुर्ग माँ बाप हुए तो उनको गाय बकरियों के कोठे में रख दिया जाता था, घिन की जाती, छुआ नहीं जाता। तो ये क्या एक मनुष्य का दोष है? नहीं, उसके पीछे वो शिक्षा जिसमें भ्रमित है। क्या अंतर है? संसार पे राज करना कैसी मानसिकता है? मनुष्य पे राज करने वाली मानसिकता है, अपने आप को बड़ा दिखाने वाली मानसिकता है। और जहां ऐसी मानसिकता है वो ना दया कर सकता, ना प्रेम रख सकता, न करुणा कर सकता और खुशियां तो दे ही नहीं सकता। वो हमेशा उसके पीछे एक गहरा जाल होगा। ये अंत अंत में इसलिए मैं बता रहा हूं कि हम इससे सचेत हों। हम जो कर रहे हैं किसी लालच के अनुसार नहीं, ये प्रमाण, प्रेम का प्रमाण, हमारे जीवन में खुशियां देना, तमाम आशीषें देने का प्रणाम, प्रमाण प्रभु यीशु के द्वारा पूरा संपन्न किया गया। और यही शिक्षा पूरे पवित्र शास्त्र के वचन की मसीही शिक्षा जो प्रभु यीशु के द्वारा है, यही तो है। आपने देखा एक सामरी पुरुष को डाकुओं ने मारा था और किसी ने उसकी मदद नहीं, उसको समझ में, उस बात को समझ में नहीं आया कि सब अपने अपने पर, जिसने मदद किया उस, वो गैर था। हमारे लिए अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम रख से मतलब क्या होता है, उसका एक हिस्सा खुशियां देना है, मदद करना है, अपने से कम से कम में मदद करना है। लगता होगा वो चालाक जो धूर्त लोग हैं, नास्तिक लोग हैं, जो परमेश्वर की सच्चाई को नहीं मानते, वो मूर्ख बना सकते हैं, वो अपने आप को ज़्यादा होशियार समझ सकते हैं, पर उनके हालात देखिए, उनके घर के हालात देखिए, खुशियों का नामो निशान नहीं है, सिर्फ ढोंग है। एक रोबोट की तरह हंसते हैं, रोबोट की तरह हो गए हैं। कहीं पर भी वो जो आत्मा की खुशी और शांति और आनंद का जो पहलू है, उनसे विलुप्त है, उनसे दूर है, उसकी पहचान ही नहीं है, उसका एहसास ही नहीं है। क्यों? कि परमेश्वर की शिक्षा से दूर हो गए। आज देखिए ना, हमारा जीवित सच्चा परमेश्वर प्रभु यीशु पिता पवित्र आत्मा इज़राइल को हमेशा से बचाते आया। ये प्रमाण है कि इज़राइल को वो बचा रहा है। हाँ, लोग भ्रमित हैं, ज्ञान में भटके हुए, पर बचा रहा तो परमेश्वर है, वो जिसका नाम यहोवा है, जो योधे वाव है, है हमारा त्रिएक परमेश्वर जो है वो बचा रहा है, और आज वो हमको बचा रहा है और साबित कर रहा है मनुष्यों के बीच में कि मनुष्य क्या होता है। हाँ, कम ज़्यादा सब जगह है, पर खुशियाँ ऐसा उपहार है जो हमें मिला है, जितना बांटेंगे हम अपने जीवनों के द्वारा, जीवनों के द्वारा बांटेंगे लोगों को जीवन देने के लिए। जीवन देने वाला तो खैर सर्वशक्तिमान परमेश्वर है, पर जब हम इस सच्चाई से जो शिक्षा हमें मिली उसके अनुसार हम करेंगे तो निश्चित बहुतों के लाभ का कारण होगा। ये तमाम मानसिकता जो है ना जिहाद वाली कि हम गजवाए हिंद संसार पर राज करें, वैसे ही कट्टरवादियों की है। इसके अलावा है क्या? परमेश्वर का राज्य हमारे बीच में है, उसके राज्य में कोई दखल नहीं दे सकता, ये उसको छू भी नहीं सकता। ये संसार के राज्य की बात करते हैं। प्रभु यीशु के समय में भी यहूदी जो चेले हुए वो ये समझ रहे थे कि रोमन से छुटकारा मिल जाएगा, हमारा राज हो जाएगा, रोमन्स को भगा दिया जाएगा। तो संसार के राज्य की कल्पना करना, संसार में परमेश्वर का राज सबसे खूबसूरत चीज खुशियां बांटने से है। वहाँ सब बदल जाता है, इंसान इतना खूबसूरत है, कठोरता से कठोरता खत्म हो जाती। ये उपदेश नहीं, ज्ञान नहीं, ये सुसमाचार है सारे जगत के लोगों के लिए। और अगर सच्चाई से कोई ये करता है, चाहे वो मसीह हो, गैर मसीही हो, विश्वासी हो, गैर विश्वासी हो, आपको जो अच्छा लगता, उन सब के लिए ऐसे कठिन समय में, क्योंकि कोई सॉल्यूशन नहीं, परमेश्वर जिसको उठाएगा वो उठेगा। इज़राइल हमेशा उठा हुआ है, सबसे बेहतर प्रमाणित है। अमेरिका को सुपर पावर लग रहा है, ऐसी कई किंगडम्स आई और चले गई। परमेश्वर के अनुरूप जब अंतिम ये समय है, ये विश्व गुरु की खोखली कल्पना मात्र शैतानी स्वभाव के कारण है, कहीं ना कहीं छोटा बनाना है और उन झूठी चीजों को सामने लेके चले जाना है जिनका अता पता नहीं, खुद बोलते हैं मैथोलॉजी, अच्छे से जानते, पर मनुष्य के स्वभाव की बात बता रहा हूं। और वो स्वभाव मसीहों में इसलिए आता है कि वो लहू जो प्रभु यीशु का है, वो मांस जो प्रभु यीशु का है, ये गैर जातियां, गैर मसीही जो हैं, गैर विश्वासी, ये नहीं समझ सकते कि वो हिस्सा हमें ताकत देती है, वो है अंश परमेश्वर का, वो अंश है परमेश्वर का। सब स्वीकार करते हैं कि हम परमेश्वर के अंश, वो परमात्मा है, हम आत्मा है, स्वीकार करते हैं, पर ये नहीं जानते कि वो मरी हुई आत्मा जो मरा ही काम करेगी, उसका जीवित होना परमेश्वर पर निर्भर है, यीशु के नाम पर निर्भर है, पवित्र आत्मा पर निर्भर है। दुनिया की कोई भी युक्ति वहाँ पर एक मरी हुई आत्मा को जीवित नहीं कर सकती। मरे हुए को थोड़े समय में, कमजोरी में कई मरे हुए होते हैं ना, बुद्धि मरी हुई, माइंड काम करता रहता है। अगर हम विज्ञान की दृष्टि से देखें तो पूर्ण मृत्यु किसको कहते हैं, मतलब शरीर की। पर जब इंसान ने पाप मतलब मृत्यु, डेथ को अपने जीवन में ले आया, मैं व्यर्थ कहते हैं वैसे मृत्यु को, पाप को, अधर्म को कर्म एकदम अलग बात। जैसे प्रेम में से करुणा और खुशियों का उदय है, वैसा ही पाप के अंदर पाई जाने वाली ये तमाम मन की पूरी बुराइयां, वो बारह दाग धब्बे झुर्रियां, और यहीं पर खुशियां वो हिस्सा है जो मांगा जाना चाहिए यीशु के नाम में स्वर्गीय स्थानों से, कि ये सुनहरा मौका आपको मिले, आप चाहे कुछ हो, कितने कुछ ना जानते हो, कुछ भी ना जानते, पर सेवा का ये सुनहरा मौका अगर आप मांगते हैं यीशु के नाम में, सबके लिए, मसीही, गैर मसीही, अन्य अन्य जातियां, ये तमाम लोगों के लिए, तो हृदय को बदलने वाला परमेश्वर है, मनुष्य की कोशिश नहीं। अर्थात ये कदम हमारे विचार और सोच से, जैसे मैं बता रहा हूं, नहीं, ये प्रार्थनाओं के साथ होना चाहिए। हमारी दैनिक प्रार्थनाओं में ये होना चाहिए कि मेरा जो थोड़ा सा जीवन मिला है, किसी के जीवन में थोड़ी सी अगर आशा है तो उसमें खुशियां डाल दूं। कितना शानदार तेल है वो दिया। दिया जब जलता है अंधेरे में, निश्चित ऐसे व्यक्ति को समझाने की भी जरूरत नहीं होगी। वहां पर कोई भी किसी भी तरह का जो लोग पाखंड, आडंबर, षड्यंत्र करते हैं, कुछ जरूरत नहीं पड़ेगी। एक इंसान दुष्ट से छूट जाएगा। और मनुष्य के अंदर ये है, ये कोई जादू टोने से नहीं, आपकी ताकत से नहीं, रिश्वत से नहीं खत्म होता, चालाकी की मदद से नहीं, अपना नेकनामी के कारण नहीं होता। महिमा के योग्य सिर्फ परमेश्वर है और पवित्र सिर्फ परमेश्वर है। कोई व्यक्ति अगर अपने आप को <laughs> इस संसार का खुदा बनाना चाहे तो निश्चित जो बना रहा है वो शैतान के हाथ में है। सृष्टि का रचयिता परमेश्वर है, उससे जो बड़ा बनना चाहता है किसी भी तरीके से, तो वो शैतान के हाथ में है, वो खुशियां नहीं बांट सकता। वो अगर किसी की मदद भी खुशियों के लिए कर रहा होगा तो वो जहर होगा। मैं ये दोनों हिस्सों को बहुत साफ-साफ बता दी। और ये अपने धर्मों को बचा रहे हैं, हमें प्रभु यीशु बचा रहा है। कितना फर्क है। ये अपने मंदिर मस्जिद बचा रहे हैं, हमें बचाने की जरूरत नहीं, वो हमें बचा रहा है। और सचमुच में उसकी महिमा, उसका राज्य अगर हमारे बीच में है इस सच्चाई के साथ, तो देखिएगा ये दायरा बढ़ता चला जाएगा। खुशियां दायरे को बढ़ा देंगी और महिमा पिता की होगी। लगता बहुत ऐसा है तो, अम, कि क्या, पर खुशियों का जिसने पाया है एहसास, वो जानते हैं ये होना है यीशु के नाम में। प्रत्येक मसीह ये करेगा, वो कर भी रहा होगा। मैंने अभी, अम, क्रिश्चियन नर्सिंग्स में जो, अ, हैं उनका मैंने उदाहरण दिया। फॉरेन के डॉक्टर जो हैं क्रिश्चियन, कितना अंतर है। आप अंतर समझ लीजिए मानसिकता का, क्यों है ये। तो संसार के बनाए हुए धर्म और परमेश्वर के धर्म में जमीन आसमान का अंतर है। उसके वचन और मनुष्य के वचन में जमीन आसमान का अंतर है। इस पृथ्वी का बहुत ही आदरणीय किसी के लिए बहुत बुद्धिमान ने अगर कुछ बताया है तो भी वो परमेश्वर नहीं हो सकता, जीवन की सांस देने वाला। और ये खूबसूरत शिक्षाएं खुशियों से भरी, प्रेम से भरी और शक्ति से भरी। अभी तो सौंदर्य के बारे में आप जानते नहीं हैं। अच्छा, और उसके लिए आपको एडल्ट होना जरूरी है, कम से कम, अ, चालीस साल से तो ऊपर, यानी पचास साल से ऊपर। तो एक्चुअली सौंदर्य और भविष्यवाणियाँ जो सॉन्ग ऑफ सोलोमन्स में है, श्रेष्ठ गीत, तब समझ पाओगे आप वो सुंदरता को जिसमें पूरा विवरण है। पर उसके लिए इसी ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें पवित्र आत्मा जब हमारे सिखाएगा तो निश्चित आप जानिए यीशु के नाम में ये खूबसूरती, सौंदर्य आगे जाना है, खुशियों के साथ जाना है, सुगंध के साथ जाना है, पूरी ईमानदारी, सच्चाई और हमारे प्रेम की वो तमाम शक्ति जो मन प्राण आत्मा की है, जब ये लगाकर हम परमेश्वर से मांगेंगे तो आप समझ लीजिए कि वो सर्वोत्तम काम आप करने जा रहे हैं संसार में, पिता पुत्र पवित्र आत्मा के द्वारा, जो वहाँ पर आपको ये शानदार फल आपके हाथ में रहे। इसके लिए किसी प्रमाण की जरूरत नहीं है। और आपके घर में ऐसे ऐसे परिवर्तन आएंगे जो असंभव लगते रहे होंगे, और देखिएगा सारा कुछ दूसरों से, अर्थात मैं दूसरे से मतलब ये किसी मनुष्य को अलग नहीं कर रहा हूँ, सब में वो बातें हैं, पर कुछ समय का अंधेरा जब उनका पर्दा हटेगा तो वो भी उसकी महिमा में सब साथ होकर परमेश्वर की महिमा करें। और इस गंदगी को जो पता नहीं कट्टरता के, धर्मांध के, आतंक के, पता नहीं कौन-कौन से नाम से घुसती है, जो दहशत फैलाती है, वहाँ ये काम और इससे सुंदर काम हो ही नहीं सकता। पर कराएगा पिता पुत्र पवित्र आत्मा। और जब मैं पिता पुत्र पवित्र आत्मा बोलता हूँ तो वो उसका वचन है ये बाइबल। तो अपनी प्रार्थनाओं में बिल्कुल रखिए, जो सुबह सात बजे और शाम सात बजे होती है, पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में होने लगी है ये। प्रभु का धन्यवाद कि ये धन्यवाद की प्रार्थना होती है सिर्फ, पर उसमें अब मैं चाहता हूँ कि ये हिस्सा जोड़ दीजिए कि वो सारे सृष्टि में जिसने जो जन्म दाता है हमारा, उसके राज्य के लिए हम उस तमाम आत्माओं के लिए खुशी का कारण बने, चाहे वो कोई हो। और ये देखेंगे कि धीरे-धीरे पवित्र आत्मा आपको, आप होंगे बिल्कुल, पर और भी उसकी योग्य संतान बनेंगे। जैसा पिता कहता है ये मेरा प्रिय पुत्र है जिससे मैं प्रसन्न हूँ। तो परमेश्वर को प्रसन्न करिए यीशु के नाम में। चलो।